अस्सलाम वालेकुम स्टडी टाइम यूट्यूब चैनल पे आपको खुश आमदीद। हम chemistry के जो चैप्टर्स हैं मुख्तलिफ़ टेंथ के उनमें से जो important short questions हैं उनको डिस्कस कर रहे थे। हम ये देख रहे थे कि कौन कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं और साथ हम ये भी देख रहे थे कि जो क्वेश्चंस हैं जब ये पेपर में आएंगे तो वहाँ पे अटैम्प्ट क्या किस तरह से करना है या उस उसके आंसर हमने किस तरह से देने हैं और उन क्वेश्चन को जो है वो हम परी जो फाइनल एग्ज़ाम है उनके हिसाब से जो है वो तैयारी की कोशिश कर रहे थे। तो इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर फोर्टीन जो है उसके मोस्ट important जो short questions हैं उनको डिस्कस करेंगे और हम इसमें भी ये देखेंगे कि कौन से क्वेश्चन को हमने किस तरह से तैयार करना है, उसमें क्या क्या मालूमात हैं जो हमने पेपर में देनी है जिससे हमारे जो नंबर हैं वो बेहतर आ सकें। तो जो चैप्टर नंबर फोर्टीन जिसकी हमने बात की एटमॉस्फेयर, तो उसका जो पहला क्वेश्चन है मोस्ट important वो है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग के कोई से दो असरात बयान करें। तो आपको पता है जो ग्लोबल वार्मिंग है वो चूँकि कुर्रा अर्ज़ जो है उसका जो टेम्परेचर है वो कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर वेपर और मीथेन की के मीथेन के मालिक्यूल्स में इजाफ़े की वजह से मुसलसल जो हवा का और जो कुर्रा अर्ज़ का टेम्परेचर है वो बढ़ रहा है, जिसको ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। तो इसके असरात ये हैं कि ग्लेशियर्स जो हैं वो मेल्ट हो रहे हैं, सतह समंदर में इजाफ़ा हो रहा है, जो कोस्ट लाइन यानी कि साहिली इलाके हैं उनके डूबने का ख़दशा है। इसी तरह से जो फसलें हैं, हमारी एनुअल क्रॉप्स हैं, वो तबाह हो रही हैं, जानवरों के ऊपर इसका बहुत ज़्यादा असर हो रहा है। तो इस तरह के और भी बहुत सारे जो नुकसानात हैं ग्लोबल वार्मिंग के वो आप बयान कर सकते हैं, बुक से इसको जाके मज़ीद आप रिफ़ाइन कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इस वीडियो में आपको क्वेश्चन के मुतल्लिक जो रॉ इन्फॉर्मेशन है या ख़ाम इन्फॉर्मेशन है वो दूंगा। इसको मज़ीद रिफ़ाइन आप लोगों ने बुक से पढ़ के करना है। तो मज़ीद रिफ़ाइन आप वहाँ पे जब उसको पढ़ेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि आपने उसका जवाब प्रॉपर तरीके से कैसे देना है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर टू है write composition of dry air. तो ड्राई एयर की जो कंपोजिशन है यानी कि इसमें नाइट्रोजन की 78 परसेंट मिकदार है, ऑक्सीजन की 21 परसेंट है, इसी तरह कार्बन डाइऑक्साइड की 0.03 परसेंट है और जो बाकी गैसें हैं वो 0.9 परसेंट हैं। तो वो आपने इस क्वेश्चन में बतानी है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है how ozone layer is forms in the stratosphere. Ozone layer जो है वो किस तरह से बन रही है स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर। तो इसकी जो आपने प्रोसेस है स्ट्रेटोस्फेयर में ओजोन के बनने का उसकी वजाहत करनी है, जिसमें ऑक्सीजन जो है वो मुख्तलिफ रेज़ जो हैं उनको अब्जॉर्ब करते हुए जो है वो ऑक्सीजन का मालिक्यूल जो है वो ओ थ्री में तब्दील होता है। तो ये पूरा जो प्रोसेस है, जो इक्वेशन है, वो आपने लिखनी है। इसी तरह what which are four natural sphere system on earth तो नेचुरल जो स्फेयर सिस्टम है अर्थ के ऊपर वो कौन कौन से हैं? तो अगर एटमॉस्फेयर की बात की जाए तो एटमॉस्फेयर में जो चार मुख्तलिफ़ स्फेयर बनते हैं, जिसमें ट्रोपोस्फेयर है, लिथोस्फेयर है, मीज़ोस्फेयर है और स्ट्रेटोस्फेयर है, ये इनकी तरतीब से आपने इनको याद करना है, ये आपने वहाँ बताना है। और अगर हो सके तो आपने उनकी जो लेंथ है वो भी बताते जाना है कि यहाँ से लेके यहाँ तक कितने किलोमीटर तक फ़लाँ लेयर मौजूद है। तो इससे बेहतर जो है आपका आंसर बन जाएगा। इसी तरह how acid rain increases the acidity of soil तो एसिड रेन जो है वो किस तरह से ज़मीन की एसिडिटी में इजाफ़ा करती है। अब एसिड रेन जब ज़मीन पे गिरती है तो गिरने के बाद ज़मीन की एसिडिटी जो है उसमें इस तरह से इजाफ़ा होता है चूँकि एसिड रेन के अंदर का एच टू एस ओ फोर यानी कि sulphuric acid H N O three यानी कि नाइट्रिक एसिड और इसी तरह से जो कार्बनिक एसिड है वो मौजूद होते हैं। तो जब ये सारे एसिड पानी में जो ज़मीन के ऊपर गिरते हैं, पानी में मौजूद होते हैं और ज़मीन के ऊपर गिरते हैं तो उससे जो है वो एसिडिटी के असरात जो हैं वो ज़मीन में भी शुरू हो जाते हैं। जो बाद में जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो तोड़ फोड़ है करते हैं और इसके अलावा जो है वो नुकसानात का बायस भी बनती हैं। तो इस तरह से आप जो है ज़मीन की एसिडिटी में जो इजाफ़ा होता है एसिड रेन की वजह से उसकी वजाहत कर सकते हैं। आगे नेक्स्ट अगर बात की जाए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, carbon monoxide is a hidden enemy, explain its action. Carbon monoxide एक छुपा दुश्मन है, इसके अमल की वजाहत करें। तो आपको पता है कार्बन मोनोऑक्साइड एक बेरंग बेबू गैस है जिसकी मौजूदगी का एहसास तक नहीं होता। और जब बंद कमरे के अंदर या बंद गाड़ी के अंदर आप हीटर या कोई चला के सोते हैं या आग जला के सो जाते हैं तो उससे जो हवा में मौजूद ऑक्सीजन है, पहले कार्बन डाइऑक्साइड और फिर अगर ऑक्सीजन की कमी हो जाए तो वही कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन मोनोऑक्साइड में तब्दील हो जाती है। तो वो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो सांस के ज़रिए हमारे फेफड़ों में जाती है, हमें पता भी नहीं चलता और फिर वो हमारे हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन की जगह पे वो अटैच हो जाती है, जिससे हमारे खून में बजाय इसके कि ऑक्सीजन का लेवल बढ़े, कार्बन मोनोऑक्साइड का लेवल बढ़ जाता है। बाइंड वो बिल्कुल ऑक्सीजन की तरह होती है हीमोग्लोबिन के साथ, लेकिन जो है वो ऑक्सीजन प्रोवाइड नहीं कर पाती सेल्स को, जिससे सेल्स के अंदर ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी होती है और खून के अंदर भी इसकी ऑक्सीजन की कमी की वजह से गनूदगी की कैफियत होती है। उसी गनूदगी की कैफियत में जो बंदा है वो सो जाता है और सोने के बाद जो है वो जब मज़ीद कार्बन मोनोऑक्साइड की मिकदार बढ़ती है और ऑक्सीजन की कमी होती है तो इवेंचुअली जो है वो डेथ हो जाती है। तो इसलिए चूँकि कार्बन मोनोऑक्साइड की मौजूदगी का और इसकी बाइंडिंग का और इसके इफ़ेक्ट का पता नहीं चलता है जो बंदा इसमें सांस ले रहा हो, तो इसी वजह से इसको हम छुपा हुआ दुश्मन कहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, how acid rain is formed. Acid rain जो है वो किस तरह से बनती है? तो आपको पता है हवा में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड और इसी तरह सल्फ़र के ऑक्साइड एस ओ टू वगैरह और इसी तरह जो नाइट्रोजन के ऑक्साइड एन ओ टू और एन ओ थ्री जो हैं वो मौजूद हैं। तो जब बारिश का पानी गुज़रता है हवा से तो इन एसिड के साथ मिलके जो है वो मुख्तलिफ एसिड बनाता है, जैसे कार्बन के कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलके कार्बोनिक एसिड यानी कि H two C O three बनाएगा और सल्फ़र डाइऑक्साइड के साथ मिलके H two S O four जो है बनाएगा। इसी तरह एन ओ टू के साथ या एन ओ थ्री के साथ मिलके एच एन ओ थ्री जो है ये बनाएगा, यानी कि नाइट्रिक एसिड। तो ये जो ये जो अमल है ये एसिड रेन के बनने का अमल है। ये सारे एसिड जो हैं वो पानी में शामिल हो जाते हैं, तो इस तरह से एसिड रेन जो है वो बनती है। नेक्स्ट इसके बाद हमारे पास है जी what is difference between primary and secondary pollutants. तो प्राइमरी और सेकेंडरी पोल्यूटेंट्स क्या हैं? तो आपको पता है जो फौरी तौर पे किसी चीज़ से बनते हैं वो प्राइमरी पोल्यूटेंट होते हैं, जैसे आग के जलने से sulphur dioxide, carbon monoxide, carbon dioxide और नाइट्रोजन के ऑक्साइड हैं, ये सारे प्राइमरी पोल्यूटेंट हैं। जब यही कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड जो हैं ये किसी और चीज़ के साथ हवा में रिएक्शन करते हैं, जैसे पानी के साथ रिएक्शन करते हैं, तो उससे जो एसिड बनते हैं तो वो सेकेंडरी पोल्यूटेंट बन जाते हैं। तो ये भी आप बुक से देख सकते हैं। इसी तरह एक्सप्लेन एटमॉस्फेयर, तो एटमॉस्फेयर की आप वजाहत कर सकते हैं, इसकी डेफिनेशन ही आपने लिखनी है। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है eight eleven, write the names and formula of two primary pollutant. तो जो दो प्राइमरी पोल्यूटेंट हैं उनके नाम और फार्मूला आपने लिखने हैं। तो प्राइमरी पोल्यूटेंट के नाम और फार्मूला मैंने अभी आपको बताया है, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, इसी तरह नाइट्रोजन के ऑक्साइड हैं, N O two, N O three, ये सारे के सारे प्राइमरी पोल्यूटेंट हैं और इनके फार्मूलाज भी आप लिख सकते हैं। ब्रीफली एक्सप्लेन स्ट्रेटोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर की मुख्तसर वजाहत करें, तो ये भी आपको उसी टॉपिक में मिल जाएगा। उसमें से आप चंद एक जो इन्फॉर्मेशन है ज़रूरी, यानी कि ये कितने फासले पे फैली हुई है, टेम्परेचर जो है स्ट्रेटोस्फेयर में उसकी क्या वेरिएशन है, किस तरह वो तब्दील होता है, ये आपने लिख देना है। और इसके अलावा जो है वो अगर हो सके तो इसको मज़ीद थोड़ा सा इसमें ऐड कर दें। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, what is mean by global warming. Global warming से क्या मुराद है, इसकी वजाहत मैं पहले कर चुका हूँ कि जो कुरा अर्ज़ है इसमें जो टेम्परेचर का इजाफ़ा है वो किस वजह से हो रहा है, वो वजह भी आपने इसमें बता देनी है।
इसके बाद write two bad effects of acid rain तो एसिड रेन के तो बैड इफ़ेक्ट बताएँ। देखें आप, वहाँ पे वर्डिंग जो है वो चेंज थी, यहाँ पे वर्डिंग चेंज है, क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। important question है, क्वेश्चन जो है वो उसको मोल्ड करके किसी भी रुख से जो है वो पूछा जा सकता है। आप इसको भी तैयार कर लेंगे, इसकी भी पहले थोड़ी सी वजाहत हो चुकी है। What is temperature range of troposphere and mesosphere, तो ट्रोपोस्फेयर और मीजोस्फेयर के जो टेम्परेचर रेंज है उसके बारे में आपने यहाँ पे लिखना है, ये आसानी से मिल जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, write names of two secondary pollutants. तो जो दो सेकेंडरी पोल्यूटेंट्स हैं उनके नाम लिखें। तो आपको पता है, अभी मैंने बताया कि H two S O four है या एच एन ओ थ्री यानी कि नाइट्रिक एसिड है, या इसी तरह से जो सल्फ्यूरिक एसिड है जो कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड से वजूद में आते हैं, ये सेकेंडरी पोल्यूटेंट्स हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे सेकेंडरी पोल्यूटेंट हैं जो प्राइमरी पोल्यूटेंट के इन्वायरमेंट के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ों से रिएक्ट करने के बाद वजूद में आते हैं, तो वो सेकेंडरी पोल्यूटेंट है, तो वो भी आप लिख सकते हैं। इसी तरह write two effects of global warming, तो रिपीट हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग के असरात लिखें, ये भी आप लिख सकते हैं। Why the concentration of ozone in stratosphere remains nearly constant, तो कंसंट्रेशन जो है ओजोन की स्ट्रेटोस्फेयर में वो क्यों जो है वो कांस्टेंट रहती है, मुस्तकिल रहती है। तो इसकी जो वजूहात हैं वो यही हैं कि ओजोन लेयर जो है वो मुसलसल टूटती भी रहती है और ऑक्सीजन क्योंकि मौजूद होती है तो वहाँ पे बनती भी रहती है। तो दोनों जो रिएक्शन हैं वो आपने लिखने हैं, क्योंकि टूटने का अमल और बनने का अमल दोनों होते रहते हैं, जिसकी वजह से जो ट्रोपोस्फेयर में ओजोन की मिकदार है वो मुस्तकिल रहती है। What is meant by secondary pollutant, give two example. तो ये फिर रिपीट हो रहा है कि सेकेंडरी पोल्यूटेंट क्या है और उसकी दो मिसालें दें, ये भी आप लिख सकते हैं। डिफाइन पोल्यूटेंट्स एंड कंटेमिनेंट्स, तो पोल्यूटेंट और कंटेमिनेंट दोनों में डिफ्रेंशिएट करना है आपको, ये भी जो है वो आसानी से बुक से मिल जाएंगे, वहाँ से आप इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। मैं इनकी वजाहत इसलिए नहीं कर कर रहा क्योंकि ये वीडियो फिर लंबी हो जाएगी और फिर देखना जो है वो मुश्किल होगा, इसलिए आपको जो है चंद एक चीज़ें बताता चलता हूँ। Where does ozone layer exist, ozone layer जो है वो कहाँ पाई जाती है, तो ये आपको पता है, पीछे भी आया है, स्ट्रेटोस्फेयर में जो है वो मौजूद होती है, तो इसको आप वहाँ से बुक से पढ़ सकते हैं। What is acid rain, give its pH due to dissolve carbon dioxide. तो एसिड रेन क्या है, इसकी कार्बन डाइऑक्साइड की मौजूदगी की वजह से इसकी पीएच जो है वो कितनी रेंज में पहुंच जाती है, तो ये भी आपको मिल जाएगा। What is ozone hole, where was it noted first. तो ओजोन होल वो जगह है जहाँ पे ओजोन की जो तह है उसमें सुराख जो है वो देखा जाता है, जहाँ पे डिप्लीट हो जाती है ओजोन या कम हो जाती है ड्यू टू डिफरेंट रीज़न, जिनमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो हैं वो सर फहरिस्त हैं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की गैर मौजूदगी की वजह से, सॉरी मौजूदगी की वजह से जो ओजोन की कमी हो जाती है।
उसको हम ओजोन होल कहते हैं और इसको सबसे पहले अंटार्कटिका में जो है वो डिस्कवर किया गया था। बाकी भी इंफॉर्मेशन वहाँ से आप देख सकते हैं। इसी तरह what is mean by air pollutants, what name its two major types. तो uh, जो एयर पोल्यूटेंट हैं वो क्या हैं और इनकी दो मेजर टाइप्स लिखें तो एयर पोल्यूटेंट आपको मिल जाएंगे। मेजर टाइप्स प्राइमरी पोल्यूटेंट और सेकेंडरी पोल्यूटेंट्स हैं जिनकी वजाहत पहले की जा चुकी है। Why ozone layer is depleting in atmosphere, तो ओजोन लेयर जो है वो एटमॉस्फेयर में क्यों कम हो रही है, तो मैंने अभी बताया कि जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं जो हम एसी और रेफ्रिजरेटर में इस्तेमाल करते हैं एज अ कूलिंग एजेंट, जब ये हवा में शामिल होके जो स्फेयर में चला जाता है तो वहाँ पे इसके अंदर से जो एक क्लोरीन का एटम है या रेडिकल है वो बहुत सारी ओजोन को जो है वो ख़त्म कर देता है। तो वो आपने इसकी वजाहत में इसकी इक्वेशन भी लिखनी है। नेक्स्ट उसके बाद 26 है question number, write names of two acid which decrease the pH of rain water. तो दो एसिड लिखने हैं, मैं तीन पहले बता चुका हूँ, sulphuric acid, nitric acid, carbonic acid, वो आप लिख आपने लिखने हैं। Write the major sources of emissions of carbon monoxide and carbon dioxide. Carbon monoxide और कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन के सोर्सेज लिखें तो आप लिख सकते हैं घरों में जलने वाले ईंधन ईंधन हैं, इसी तरह से गाड़ियां हैं, इसी तरह से जो आतिश पहाड़ हैं वहाँ से ये निकलते हैं और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में है तो वहाँ वो भी आप लिख सकते हैं। How does acid rain increase the acidity of soil, ये रिपीट हो रहा है क्वेश्चन, पहले मैं बता चुका हूँ। What threats are there to human health due to sulphur dioxide gas as air pollutant, तो सल्फर डाइऑक्साइड गैस की जो है वो उसके इंसानी ज़िंदगी पे क्या असरात हैं, तो ये भी आपको मिल सकता है। ये थे मोस्ट important क्वेश्चन और इसके अंदर जो हमने डिस्कशन की है कि आपने इसके अंदर क्या क्या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है, एक कॉन्सेप्ट बना के आपने रिफ़ाइन करके अपने क्वेश्चन को जो है वो वहाँ पे लिखना है। पहले तो तैयार करेंगे फिर लिखेंगे डेफिनेटली, अभी तैयार करें और फिर उसके बाद इसको पेपर में अच्छे तरीके से अटैम्प्ट करें। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा जी, अल्लाह हाफिज़।